मौलवियों के जो गंदे और काले कारनामे हैं वो सबके सामने हैं। एक पाकिस्तान में एक प्ले बॉय मौलवी भी है जो औरत देख के नहीं छोड़ता कहीं कि कम से कम ये बच्चों को तो नहीं ना, उनके साथ तो दो नंबर नहीं कर रहा, लेकिन केड़े केड़े ऋतिक रोशन फिरन डे ने थे, उसने लंगूर जैसा मुंह बना के ना उसके मुंह पपियां करने लग गया उसकी। वो जो मैं कहता हूँ ना आपको कि जो जितना बड़ा आशिक रसूल होगा ना वो उतना ही बड़ा हरामी होगा, इससे पूछ लें। ऑलराइट मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं हारिस सुल्तान। कल की आपने वीडियो देखी, राजे का बाजा बजते हुए देखा, आज एक मौलवी का बाजा बजने लगा। क्योंकि जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मौलवियों की गंदी हरकतें, तो इसके ऊपर तो आप जो आम पाकिस्तानी हैं वो भी पर्दा डालने की कोशिश नहीं करते। बल्कि मुझे वैसे बड़ी हैरत हुई कि मौलवियों की जो रेपुटेशन है वो इतनी ख़राब है। अभी एक दो दिन पहले मैंने एक इंडियन किसी गांव में वो बच्चों से पूछ रहे थे, तो वहाँ पे बच्चों को बच्चों तक ये बात नहीं पहुंची थी कि मौलवी कितने खरांट होते हैं, मौलवी कितने दो नंबर किस्म के। I mean ये ऐसे है कि आप किसी फ़लस्तीनी में जाके ये कह दें कि मैं बड़ा होकर इसराइली बनना चाहता हूँ, तो वो आपको मारेंगे वहां पे। तो उसी तरह यहाँ पर मौलवियों के जो गंदे और काले कारनामे हैं वो सबके सामने हैं, तो उसके ऊपर बात करते हैं। लेकिन आगे जाने से पहले इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अगर इस चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो Patreon dot com forward slash Haris Sultan पर जाकर पेट्रन भी बन सकते हैं और नीचे कमेंट्स में अपने ख्यालात का इजहार ज़रूर करें और बताएं कि आपका किसी मौलवी के साथ कभी वाह पड़ा, वाह पड़ा का मतलब यानी कभी आपका टाकरा हुआ, कभी आपकी इंटरेक्शन हुई, कभी आपने किसी मौलवी को दो नंबर हरकतें करते देखी। Twitter पे चूंकि वीडियोस हर तरह की लोग डाल देते हैं, तो वहां पे मौलवियों की बड़ी बड़ी अजीब और गरीब किस्म की वीडियो, खोते के साथ, बकरी के साथ, बच्चों पे जुल्म करते हैं। और अब एक पाकिस्तान में एक प्ले बॉय मौलवी भी है जो औरत देख के नहीं छोड़ता कहीं, तो ये इसके ऊपर बात करते हैं। चलें चलते हैं आज की वीडियो की। तो पाकिस्तान का एक बड़ा बदनामे ज़माना मौलवी है, उसका नाम है मुफ्ती कवी। वैसे ये अयाश और उस हिसाब से तो बुरा है ही है, मुनाफिक तो है ही है, लेकिन ये कातिल भी है। इसके ऊपर इल्ज़ाम है कि इसी ने जो कंदील बलोच थी उसके भाई को उकसाया था, क्योंकि कंदील बलोच का इसके साथ भी कोई चक्कर था, उसने इसको एम्बेरस किया था। ये ऑब्वियसली बड़ी पुरानी बात है, लेकिन कंदील बलोच तो मर गई, उसने तो इसको एक्सपोज कर दिया, लेकिन उसके बाद इसको वो एक दो तीन और लड़कियां थी, हरीम शाह और समथिंग, उन्होंने भी इसको एक्सपोज किया, और भी बड़ी औरतें उन्होंने इसको एक्सपोज किया। लेकिन एक लिहाज से बाकी मौलवियों से शायद ये कदरे बेहतर अब तक इसलिए है कि कम से कम ये बच्चों को तो नहीं ना, उनके साथ तो दो नंबर नहीं कर रहा, लेकिन ऑब्वियसली मैनिपुलेशन करता है, औरतों को इस्तेमाल करता है, धोखा देता है, और ऑब्वियसली इसके अंदर कोई कंसेंट भी नजर नहीं आती। तो उसी तरह की इसने हरकत की। जरा वीडियो आपको दिखाता हूँ कि मौलवी फिर से गंदी हरकत करता हुआ पकड़ा गया, और इस दफा इसने क्या गंदी हरकत की है, चलें चलते हैं। तो ये हमेशा से पकड़ा जाता है गंदी हरकतें करते हुए, तो सुनिए जरा इसने अब गंदी हरकत क्या की है, और वो कैमरे पे भी आ गई है, और देखें उसका जवाब क्या दे रहा है।
तो ये
अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह आपको अल्लाह तबारक व तआला ने हुस्न जमाल अता फरमाया है, इस तरह वो भी कद्दो कामत शक्ल सूरत के हवाले से बड़े खानदान की
खूबसूरत है।
वो रहे उसने उसको जफ्फी डाल ली उसने, बड़े खानदान की कद काट की खूबसूरत थी। अब सुने उसका बहाना क्या है कि उसने उसके साथ जफ्फी डाली तो हुआ क्यों, ये ये कैसे हो गया, सुनिए जरा।
बच्ची है, बहुत खूबसूरत, बल्कि आप देखेंगे तो शायद उसकी कद जो है ना मुझसे
अच्छा वो खातून उन्होंने पूरी जफ्फी डाली हुई है। <laughs> ये, ये क्या है ये? ये केड़े केड़े ऋतिक रोशन फिरन डे ने इत्थे?
दो तीन उंगल ज्यादा होगी।
ठीक है।
और ये क्लब उससे ज्यादा खतरनाक था। इसको हाँ इसको कहते हैं डिस्को क्लब।
अच्छा।
वहां गया तो मेरे लिए ये अभी मैं हैरानी में था। जब आई ना तो इन्होंने आके जैसी था मैं सोफे पे बैठा था और गए हुए अभी मुझे शायद दो मिनट ही हुए थे, मैं सिर्फ देख रहा था कि अभी क्या हो रहा है।
हम्म। हम्म।
वो डिस्को पार्टी पार्टी चेक करो।
तो जैसे जनाब उन्होंने मुझे वो इशारा किया तो मैं आ गया।
हम्म।
इशारा करने के बाद आप यकीन करें, आपके मैं सर पे भी हाथ रखने के लिए तैयार हूँ,
अच्छा आपके भी जो औरत इंटरव्यू कर रही है उसके ऊपर भी, और आगे से लाइन मारेगा मेरी बेटी की तरह। ओ भाई तेरी इसके पास तो इसकी बेटी भी आराम से ना बैठती होगी, इतना खरांट आदमी है।
बेटी की तरह जैसे आप मेरी बेटी हो। उसने आके मुझे इतनी जोर की जफ्फी पाई,
तौबा तौबा।
अच्छा।
<laughs>
वो आप देख सकते हैं। जफ्फी पाने के बाद रोने लग गई,
अच्छा।
अच्छा
रोने लगे। यहाँ के जनाब उनके
वो रोने लग गई तो उसने उसने, उसने लंगूर जैसा मुंह बना के ना उसके मुंह पपियां करने लग गया उसकी। यार ये क्या लोग हैं, ये यही नतीजा निकलता थोड़े हुए मुआशरों का, ये मुआशरे थोड़े हुए हैं।
आंसुओं की वजह से मुझे महसूस भी हुआ कि खांसी रो।
ओहो।
जैसे ही उनकी
उसने कहा उसके आंसू पूंझने के लिए मैं अपने उसके जेब में बेचारे के रुमाल नहीं था, टिश्यू पेपर नहीं था, उसने कहा आपके आंसू पूंछता हूं मैं अपने होंठों से। <laughs> यार <laughs>
हिचकिचाहट बंद हुई। अब मैं हकायक को बयान करने वाला शख्स हूँ और आमाल का ताल्लुक नीयत से है।
हाँ जी, बिल्कुल। हाँ जी, बिल्कुल।
अच्छा
मैं अब उसको बेटी समझ रहा हूँ,
हम्म।
अच्छा बेटी समझ के ऐसी चमियां दे रहा है।
उसके लिए मैं एक मुसले हूँ, मैं उसकी हाजत को पूरा करने के लिए आया हूँ, उसके जो मुश्किलात हैं उनके लिए मैं मुश्किल कुशा बनकर आया हूँ।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
मैंने पहले उसके माथे पे बोसा दिया, फिर उसके जनाब तसल्ली देते हुए उसके गर्दन पे मैंने बोसा दिया।
हाँ। हाँ।
तो
उसके बाद मैंने उसके कान में उसको ये कहा कि मेरी बेटी घबराने की जरूरत नहीं है, मुफ्ती अब्दुल कवी का एक मकाम है, यहाँ के लोग और यहाँ की ताजिर बिरादरी रोजाना जो प्रोग्राम
ये जफ्फियां और पप्पियां लंगूर जैसा मुंह बना के उसके कान में कहता है बेटा कोई प्रॉब्लम नहीं है, जरा आना जरा मेरे, मैं इस होटल के उस कमरे में ठहरा हूं, वहां पे जाके तफसील से मैं आपके मसाइल सुनता हूं और जो बेटा आपको कोई प्रॉब्लम होगी तो आप मुझे जरूर आके बताएं, तो मैं आपके सॉरी मैं आपको पहले मसाज भी करूंगा, आपको you know आपके आपकी बाजुएं भी दबाऊंगा और टांगे भी दबाऊंगा, मैं आपकी खूब खिदमत करने के लिए तैयार हूं। तो ये है पाकिस्तान के मौलवी ठरकी। ये तो मुझे समझ नहीं आती। अब अगर ये किसी आम एक्टर ने किया होता, किसी एक्ट्रेस ने किया होता, तो इन्होंने उनसे माफिया मंगवा मंगवा के पागल कर देना था। वैसे इसको भी, वैसे टू बी फेयर इसको भी बहुत जलील किया है पहले ले, और ये लेकिन ऐसी बिगड़ी हुई चीज़ है कि ये बाज़ ही नहीं आता, ये हर वक़्त ख़बरों के अंदर ही रहता है। हर कोई 2-3 कोई 5-6 महीने बाद इसकी कोई नई कहानी निकल आती है। हरीम शाह के साथ भी इसने यही किया था। तो ये लेकिन कोई आउटरीच नहीं है, इसको लोग ठट्ठा में, मज़ाक में, ही ही हा हा में लोग इसका शुगल लगा रहे हैं और बस ये बात ख़त्म हो जानी है। तो ये असल में जो देखने का मेयार है वो ये है कि जो बुलंदो बाला दावे किए जाते हैं ना, नमाज़ बुराई से रोकती है, अल्लाह ताला का नाम बुराई से रोकता है। ऑब्वियसली इसका ऐसे कोई ताल्लुक नहीं, ये इस चीज़ का सबूत है। अगर आपने इसका जवाब ये देना नहीं अच्छे बुरे लोग तो फिर खुद ही तो फिर आपके मज़हब का क्या कमाल है, वो तो फिर ऐसी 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 हरकतें तो मैंने भी कभी नहीं यानी इतना देख के औरत को देख के वो पागल हो जाए, ऐसा तो मैं तो मुल्हिद हूँ ना भाई, मैं तो नमाज़ें नहीं ना पढ़ता। भाई हम लोग ने तो ये काम इसलिए किया ताकि हम तो हमसे तो ऐसी हरकतें नहीं होती। ठीक है, आप बहुत सारे मुसलमान भी दिखा सकते हैं जो ऐसे तो इसका मतलब ये है कि वो अगर मुसलमान कोई ऐसी गंदी हरकतें नहीं कर रहा, तो वो इस वजह से नहीं कर रहा क्योंकि वो मुसलमान है। वो इस वजह से नहीं कर रहा क्योंकि उसको अपने नफ्स पे कंट्रोल है। तो नफ्स पे कंट्रोल करना ये ऐसी उन्होंने ड्रामेबाजियाँ बनाई हुई है कि वो जी मज़हब से जितना करीब आओगे तो उतना इन चीज़ों से दूर हो जाओगे, इसका इससे कोई ताल्लुक नहीं है। इसका ताल्लुक आपका अपने दिमाग से है। कुछ लोगों को बंदूक का डर या डंडे का डर उनको ऐसी गंदी हरकतें करने से रोकता है। उनकी अपनी नफ्स, उनकी अपनी अकल उन्हें रोकती है। वैसे मैं जैसे एक डिस्क्लेमर दे दूँ कि इनके इसके ऊपर ये वीडियो इसलिए बनाई जा रही है क्योंकि अगेन ये लोग कहते हैं कि ये काम गंदे हैं, गलत काम है, नहीं करने चाहिए। अगर दो कंसेंटिंग एडल्ट हैं तो कर लें, इसमें कोई ऐसी बात नहीं। अगर वो अपनी मर्ज़ी से कोई उसको किसी को आके जफ्फी डालता है तो डाल ले, लेकिन जो जो लोग पावर की पोजीशन में या थोड़ी फेम की पोजीशन में होते हैं ना, उनको थोड़ा केयरफुल होकर रहना पड़ता है। वो ਐਵੇਂ नहीं आगे किसी ਕੁੜੀ ने आगे कहा ਜੱਫੀ डालने मेरे साथ, तो आप कहें आ जाओ ਜੱਫੀ डाल लो मेरे साथ, <laughs> ऐसा नहीं होता। You have to be careful but again these people are ठरकी। खैर एनीवे ये हल्की फुल्की वीडियो थी, इसके ऊपर अब क्या लेक्चर दिया जाए, बस इंजॉयमेंट के लिए। वो जो मैं कहता हूँ ना आपको कि जो जितना बड़ा आशिक रसूल होगा ना वो उतना ही बड़ा हरामी होगा। इससे पूछ लें आशिक रसूल के ऊपर ये आपको यही कहेगा उड़ा दो गर्दन, मार दो, पेल दो, ये कर दो, वो कर दो। तो दो नंबर हाथ। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसके साथ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अगर इस चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो Patreon dot com forward slash Sultan पर जाकर पेट्रन भी बन सकते हैं। अब तक के लिए इतना, अगली वीडियो तक साइंस हाफिज। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल के मेंबर बनिए, पेट्रन बनिए, या फिर आप मुझे बाय मी या कॉफ़ी में भी सपोर्ट कर सकते हैं।